तो मैंने ये cactus के पप्स है जो अलग अलग करके यहाँ पे बो दिए हैं। अब ये cactus थोड़ा से छोटे हैं, इसलिए मैंने इसी गमले में रखे हैं। जब तक मैं नए गमले ख़रीद के नहीं लाता तब तक ये यही रहेंगे। उसके अलावा मेरे पास काफ़ी सारी वेराइटीज़ हैं और वो वहाँ पे जो मैंने पॉलीथीन में लगाए हैं वो काफ़ी छोटे छोटे cactus हैं, ऐसे वाले echinopsis के, और वहाँ डायरेक्ट सनलाइट उनको मिलती है, तो इसलिए मैंने एज एक मिनी ग्रीन हाउस के जैसे उनके ऊपर वो पॉलीथीन डाली है। इस वजह से यहाँ का जो पानी है वो ज़्यादा देर तक इन पॉलीथीन्स के वजह से इस गमले में रहता है और यहाँ का जो cactus है वो उस एनवायरनमेंट के वजह से जल्दी ग्रो होता है। इसके मैंने काफ़ी सारे पप्स निकाल निकाल के अलग अलग गमलों में डाले हैं और उनके भी काफ़ी रूट्स आ चुके हैं अब तक। और ये जो सारे पप्स हैं वो मैं ऐसे ही गमले लाग लाग के उनमें एक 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 डिस्ट्रीब्यूट करूँगा और वो अच्छे से उनको बढ़ने दूँगा। और डायरेक्टली मैं पानी cactus में नहीं, गमले में नहीं डालता, मैं डालता हूँ नीचे। ये मैंने एक लाइन बनाई है ताकि पानी बाहर ना जाए, यहाँ स्टोर रहे। तो यहाँ जो गमला है वो नीचे से ऊपर तक आ, पानी एब्जॉर्ब कर लेता है और ये सारे मैक्सिमम तो मिट्टी के ही हैं तो जल्दी एब्जॉर्ब हो जाते हैं और मैं ऊपर से पानी नहीं डालता।